Good morning students, welcome to the online class. How are you? Last class में हमने ये कविता पढ़ी थी, नाव बनाओ नाव बनाओ। चलिए आज को समझते हैं और उसकी एक्सरसाइज कंप्लीट करते हैं बुक की। नाव बनाओ नाव बनाओ भैया मेरे जल्दी आओ, वह देखो पानी आया है, घिर घिर कर बादल छाया है। सात समुंदर भर लाया है, तुम रस का सागर भर लाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। पानी सचमुच खूब पड़ेगा, लंबी चौड़ी गली भरेगा, लाकर घर में नदी धरेगा। ऐसे में तुम भी लहराओ, भैया मेरे जल्दी आओ। गुल्लक भारी अपनी खोलो, हल्की मेरी नहीं टटोलो, पैसे नए नए ही रोलो, फिर बाजार लपक तुम लाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। ले आओ कागज चमकीला, लाल हरा या नीला पीला, रंग बिरंगा खूब रंगीला, कैंची चुटकी हाथ चलाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। छप छप कर कूड़े से अड़ती, बूंदों लहरों लड़ती <clears throat> बढ़ती, सबकी आंखों चढ़ती गढ़ती, नाव तैरा मुझको हर्षाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। क्या कहते मेरे क्या बस में बस का, क्यों तब फिर यह किसके बस का, खोट सभी है बस आलस का, आलस छोड़ो सब कर आओ पाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। तो किसने लिखा है इस कविता को? श्री हरीकृष्णदास गुप्त जी ने। ठीक है, चलिए समझते हैं क्या कहा गया है, क्या बताया गया है इस कविता में। देखिए, दो भाइयों के बीच की बात है ये, एक छोटा है एक बड़ा है। जो बड़ा है उसको वो भैया कह के पुकार रहा है। क्या कहता है कि भैया जल्दी से आओ, बारिश आ रही है, जल्दी से हम नाव बनाएंगे और उसको तैराएंगे, है ना, यही बातचीत हो रही है। चलिए, नाव बनाओ नाव बनाओ भैया मेरे जल्दी आओ। छोटा भाई क्या कहता है कि नाव बनाओ नाव, जल्दी से हम नाव बनाएंगे, भैया जल्दी से आ जाओ और हम नाव बनाएंगे। वह देखो पानी आया है, वह देखो पानी आया है मतलब नल में पानी नहीं आया है, मतलब बारिश आई है। ठीक है, गिर गिर कर बादल छाया है और बादल ने पूरा आसमान घेर लिया है। जैसे बारिश का मौसम होता है पूरा आसमान में बादल छा जाते हैं, वैसे ही पूरा बादल घिर चुका, आसमान घिर चुका है बादलों से। सात समुंदर भर लाया है, सात समुंदर भर लाया है मतलब इतना ऐसा लग रहा है कि इतना पानी है उसके अंदर कि पूरे सातों समुंदरों का पानी उसके अंदर भर गया हो, ऐसा लग रहा है। मतलब ये कह रहा है कि बच्चा कि इतना पानी बरसने वाला है, बहुत सारा पानी बरसेगा।
तुम रस का सागर भर लाओ भैया मेरे जल्दी आओ। तुम रस का सागर भर लाओ मतलब तुम भी खुशी खुशी जल्दी आ जाओ, ठीक है, और भैया जल्दी से आ जाओ। पानी सचमुच खूब पड़ेगा। क्या कहता है छोटा भाई कि पानी बहुत पड़ेगा मतलब बहुत बारिश होगी। लंबी चौड़ी गली <laughs> भरेगा, और जो लंबी चौड़ी गलियां हैं सब भरेगा, मतलब पूरे पूरी जगह पानी पानी हो जाएगा, इतना पानी भरे बरसने वाला है। लाकर घर में नदी धरेगा, और ऐसा भी हो सकता है कि सबके घरों में भी पानी भर जाए, नदों नदियां घरों से होके बह गई, मतलब इतना पानी भर जाए कि जो रोडों का पानी है, सड़कों पर जो पानी आएगा वो घरों से होके निकले, इतना पानी बरसने वाला है। ऐसे में तुम भी लहराओ भैया मेरे जल्दी आओ। क्या कहता है, ऐसे तुम भी जल्दी जल्दी आ जाओ, देर मत करो, जल्दी से आ जाओ। गुल्लक भारी अपनी खोलो। छोटा भाई क्या कहता है कि अपनी वाली गुल्लक खोलना, मेरी वाली जो हल्की है मेरी है उसे मत टटोलो, उसे मत ढूंढो कि उसमें क्या है। जो तुम्हारी <laughs> गुल्लक है भारी वाली, इसमें ज़्यादा पैसे हैं, उसमें से कुछ पैसे रोलो, निकाल लो, ठीक है। फिर बाजार लपक तुम लाओ, फिर बाजार जाके तुम सामान ले आओ, भैया मेरे जल्दी आओ। ले आओ कागज चमकीला। क्या क्या मंगाया है उसने कि का, चमकीला कागज ले आओ, लाल हरा या नीला पीला रंग का कागज ले आओ, रंग बिरंगा खूब रंगीला, ऐसे रंग बिरंगे कागज भी लेके आओ। कैंची चुटकी हाथ चलाओ, सीजर यूज़ करो, अपने हाथों का यूज़ करो, ठीक है। चुटकी मतलब कुछ स्प्रे करने के लिए कुछ, या तो फोल्ड करने के लिए अपने हाथ चलाओ, भैया जल्दी जल्दी करो, जल्दी आओ। छप छप कर कूड़े से अड़ती। अब देखो नाव तैयार हो गई है इनकी। अब क्या बता रहे हैं वो कि छप छप कर कूड़े से अड़ती। अब जब नाव आपने तैराई होगी कभी पानी में तो कभी कभी अड़ जाती है सामान में, कभी कूड़ा पड़ा होता है, कोई लकड़ी हो गई, कोई पत्ते हो गए या कोई सामान हो गया, उनमें अड़ जाती है। बूंदों लहरों लड़ती बढ़ती। अब बूंदें आती हैं पानी की, बारिश की, और लहरें भी होती हैं पानी में, उससे भी लड़ती हुई आगे बढ़ती है नाव। सबकी आंखों चढ़ती गड़ती, ठीक है, तो कभी ऊपर उठ रही है, कभी नीचे उठ रही है, कभी दाएं जा रही है, कभी बाएं जा रही है। नाव तैरा मुझको हर्षाओ, भैया जल्दी से नाव को तैरा दो और मुझे खुश कर दो। हर्षाओ मतलब खुश कर दो, भैया मेरे जल्दी आओ। क्या कहते मेरे क्या बस का, क्यों तब फिर यह किसके बस का। अब बड़ा भाई क्या कह रहा है कि मेरे बस की कहाँ है नाव तैराना। छोटा क्या कह रहा है, फिर किसके बस की बात है, तुमसे नहीं होगा तो फिर किससे होगा। खोट सभी है बस आलस का। छोटा भाई क्या कहता है कि सब आता है तुमको, बस तुम्हें आलस आ रहा है इसलिए तुम नहीं आ रहे हो, है ना, तुम्हें आलस आ रहा है इसलिए नहीं आ रहे हो तुम।
आलस छोड़ो सब कर पाओ, आलस छोड़ दोगे तुम सब कुछ कर पाओगे। भैया मेरे जल्दी आ जाओ, अब भैया मेरे जल्दी से आ जाओ, ठीक है, आओ नाव बनाओ, उसको तैराओ। क्लियर? चलिए इसकी एक्सरसाइज भी देख लेते हैं हम एक बार कविता से। क्या कहते मेरे क्या बस का, भैया ने क्या बहाना किया और क्यों? भैया ने क्या बहाना किया? भैया ने बहाना किया कि मेरे बस की बात नहीं है, ये मुझसे नहीं हो पाएगा, है ना। और ऐसा क्यों कहा उन्होंने? क्योंकि वो उनको आलस आ रहा था, उनका मन नहीं था शायद आने का, इसीलिए। ठीक है, आप यहाँ पे लिख सकते हैं मैंने जो आपको बताया। क्या बहाना बनाया कि मेरे बस की बात नहीं है, और क्यों बनाया? क्योंकि उनको आलस आ रहा था। बूंदों लहरों लड़ती बढ़ती, कौन बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है? बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे कौन बढ़ रहा है? नाव बढ़ रही है, है ना। गुल्लक भारी अपनी खोलो, किसकी गुल्लक भारी है, किसकी गुल्लक हल्की है? तो भारी गुल्लक किसकी है? भैया की, है ना। और हल्की गुल्लक किसकी है? छोटे भाई की। नाव की कहानी, एक बार फिर से कविता पढ़ो। इस कविता में एक नाव के बनने और पानी में सफर करने की कहानी छिपी है, है ना। नाव किस तरह बनाई जाएगी, कैसे बनेगी और पानी में किस तरह से तैरेगी, किससे लड़ेगी, कहाँ कहाँ होती हुई जाएगी, सब कुछ लिखा है इसमें। मान लो तुम ही वह नाव हो, अब अपनी कहानी सबको सुनाओ, शुरुआत हम कर देते हैं। अब मान लो कि वो नाव तुम ही हो, तुम कैसे बताओगे? मैं एक नाव हूँ, मैं कागज से बनी हूँ, है ना। मुझे एक लड़के ने बनाया है, उसका नाम तो मुझे नहीं पता। ठीक है, आगे क्या लिखोगे इसमें? उसका नाम तो मुझे नहीं पता, पर उसने मुझे बहुत सुंदर बनाया है, इतना अच्छा और मजबूत बनाया है मुझे कि मैं बड़ी आसानी से लहरों का सामना भी कर पा रही हूँ, बूंदों का सामना कर पा रही हूँ और सामने आने वाली मुसीबतों को भी मैं डट कर सह पा रही हूँ। ठीक है, लिख लेंगे ये जो मैंने बोला। चलिए आगे बढ़ते हैं। आहा बारिश, तुमने बरसात पर पहले भी कभी कोई कविता या लोकगीत सुना होगा, उसे नीचे दी गई जगह में लिखो। आपने कोई सॉन्ग सुना है बारिश के ऊपर? बताइए, बारिश के ऊपर कोई सॉन्ग सुना है? लोकगीत? आपने बहुत सारे सॉन्ग सुने होंगे बारिश के ऊपर, बारिश आई बारिश आई रिमझिम रिमझिम पानी लाई, है ना। इस तरह के आपने बहुत सारे गाने सुने होंगे, कविताएं सुनी होंगी। तो जो भी आपको याद है उसमें से कोई भी एक आप यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, इसको कंप्लीट कर लीजिएगा। कोई मूवी का सॉन्ग भी हो सकता है, ठीक है, जैसे सावन का महीना, है ना।
सावन का महीना भंवर करे शोर। चलिए, इस कविता को पढ़ते समय तुम्हारे मन में कोई चित्र आया है? उनके बारे में बताओ या उसका चित्र बनाओ। आप कविता पढ़ते पढ़ते आपके मन में कोई इमेज आई होगी, है ना? किसकी आई होगी? एक अच्छी सी नाव की आई होगी, किस तरह नाव पानी में तैर रही है वो, है ना? आई होगी बिल्कुल। इस पे आपका नाम भी लिखा होगा, है ना? पानी में तैर रही है ऊपर नीचे, ठीक है। इस पे एक फ्लैग भी लगा होगा, आपने एक फ्लैग लगाया होगा इसके ऊपर, ठीक है। ब्यूटीफुल सी ड्रॉ करिएगा यहाँ पे एक, हो जाएगा ना। चलिए, पानी सचमुच खूब पड़ेगा। सचमुच का इस्तेमाल करते हुए तुम भी दो वाक्य बनाओ, ठीक है। सचमुच शब्द का यूज करते हुए आपको दो वाक्य बनाने हैं। क्या क्या हो सकता है? पहला देखिए, आज सचमुच बहुत अच्छा दिन है, पहला हो गया। दूसरा, दूसरा क्या हो सकता है? आज मैं सचमुच नहाया हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सात समुद्र, घिर घिर कर बादल आया है, सात समुंदर भर लाया है। पता करो सात समुंदर कौन कौन से होंगे जिनमें से बादल पानी भर कर लाया है। बताइए सात समुंदर कौन कौन से हो सकते हैं इसमें से बादल पानी भर के लाया है? ठीक है, हमारे जो ओशंस हैं, हमारे अर्थ पे जो ओशंस हैं, आपने पढ़ा होगा अपनी सोशल साइंस में, उन्हीं सात समुद्रों की इसमें बात करी गई है। अटलांटिक सी, एंटार्क्टिक सी, ठीक है, इंडियन ओशन, अरेबियन सी हो गया, ऐसे बहुत सारे सी हैं, सात समुद्र को उनको कहा गया है। पैसिफिक ओशन, ठीक है, उनके बारे में कहा गया है। क्या सचमुच बारिश के बादल समुद्र से पानी लाते हैं? वे इतना सारा पानी कैसे लाते होंगे? अब बताइए, क्या सचमुच में बादल जो है वो समुद्र से ही पानी लाते हैं? बिल्कुल हाँ, जो बादल होते हैं वो सचमुच समुद्र से ही पानी लाते हैं। समुद्र पे वो इकट्ठा होके बनते हैं और फिर हवाओं के दबाव से वो आगे बढ़ते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं और जहाँ वो भारी हो जाते हैं, टकरा जाते हैं एक दूसरे से, तो वहाँ पे बारिश के रूप में गिर जाता है पानी सारा। आप सबने पढ़ा भी होगा वाटर साइकिल, कि किस तरह समुद्र का पानी गर्म होके भाप बन के ऊपर उठता है, फिर वो बादल बनता है, बादल ठंडा हो जाता, ठंडा होके बादल बनता है, फिर जब भारी हो जाते हैं तो बारिश की फॉर्म नीचे आ जाता है वापस, है ना।
तरह तरह की नावें। तुम कागज से कितनी तरह की नाव बना सकते हो? बनाकर कक्षा में दिखाओ। उसमें से किसी एक के बारे में लिखकर बताओ कि तुमने वह कैसे बनाई। ठीक है, आपको एक नाव बनानी है, अच्छी सी नाव बनाइएगा और मुझे दिखाइएगा ग्रुप में भी, और उसके बारे में लिखिएगा भी आपने कैसे कैसे करके उस नाव को बनाया है। ठीक है, लिखेंगे कि पहले आपने क्या लिया, कागज़ लिया, कैसे उसको फोल्ड किया, कहाँ से खींचा, कितना खींचा, सब कुछ लिखेंगे इसमें। ठीक है। बरसात के दिनों में अक्सर घरों के दरवाजों और खिड़कियों से पानी की बौछार आ जाती है। कभी-कभी छत से पानी टपकता है, सीलन भी आ जाती है। ऐसी स्थितियों से निपटने के लिए तुम्हारे घर में क्या-क्या किया जाता है? कभी-कभी होता है ना ऐसे बारिश के मौसम में खिड़कियों से पानी आ जाता है, दरवाजे से पानी आ जाता है, कभी-कभी छत टपकने लग जाती है, सीलन आ जाती है। तो इससे बचने के लिए क्या किया जाता है घरों में? खिड़की पे कांच के शीशे लगाए जाते हैं, ठीक है, दरवाज़ों को बंद कर देते हैं अच्छे से, छत पे पानी ना टपके मजबूत छत बनाई जाती है, उस पे वाटर प्रूफिंग कराई जाती है, है ना, सीलन ना आए अच्छी सीमेंट का यूज़ किया जाता है। ये सब किया जाता है ताकि घर में पानी ना आए। बारिश के मौसम में गलियों और सड़कों पर भी पानी भर जाता है। तुम्हारे मोहल्ले और घर के आसपास बारिश आने पर क्या-क्या होता है बताओ। चलो हमारे घर के आसपास तो सब कुछ होता है ना। बारिश आते ही हमारा घर नदी ना समुद्र बन जाता है। बनता है नहीं बनता? एक दिन बारिश आते ही पूरा हमारा दिल्ली पानी में डूब जाता है। इस पे फिर तुम नाव चला लो, है ना, बोट लेके बोट पे घूमते लो, राफ्टिंग कर लो, इस पे तो इतना पानी भर जाता है, है ना। काम वाले शब्द। पिछले साल रिमझिम में तुमने पढ़ा था कि बनाना काम वाला शब्द होता है। काम वाले शब्दों को क्रिया कहते हैं। जिन शब्दों से पता लगे कि कोई काम हो रहा है उन शब्दों को क्रिया कहते हैं हम व्याकरण में। इस कविता में ढेर सारी क्रियाएं या काम वाले शब्द आए हैं, उन्हें छांटकर नीचे लिखो। ठीक है, इस कविता में भी बहुत सारे ऐसे शब्द आए हैं जिनकी जो कि क्रिया है, इसमें कोई काम हो रहा है, ठीक है, उनको छांट के यहाँ पे लिखना है। तो कौन-कौन से हैं चलिए देख लेते हैं कितने लिखने हैं। एट। चलिए देखते हैं कौन-कौन से हैं। सबसे पहला है बनाओ, ये भी एक क्रिया है। आओ, ये भी एक क्रिया है।
लाओ, ठीक है, लहराओ, खोलो, टटोलो, रोलो, चलाओ। ठीक है, ये सब शब्द हो गए हमारे। ठीक है, अब इनको क्या करना है आपको, वर्णमाला में अ से लेके ज्ञा तक वर्णमाला आपको आती है, तो इन सबका जो पहला अक्षर है, ठीक है, पहला अक्षर है जैसे अ, सबसे पहले आ आता है, तो यहाँ पे जहाँ पे भी आप इसको लिखेंगे उसके आगे वन लिख देंगे, क्योंकि सबसे पहले आ वाला आएगा, यहाँ पे सबसे पहले उसको लिख देंगे वन। उसके बाद क्या आएगा, बा वाला शब्द आएगा या ल वाला शब्द आएगा, उस हिसाब से उसके आगे नंबर लिख देंगे वन टू थ्री। ठीक है, वर्णमाला के हिसाब से जो पहले शब्द आएगा उसके आगे वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर। ठीक है, समझ में आया पूरी एक्सरसाइज? बुक में कंप्लीट करिएगा ये काम आप। ठीक है, नोटबुक का जो भी काम रहेगा वो आपको मिल जाएगा, अच्छे से करिएगा बुक का काम कंप्लीट, इसको भी रीड करिएगा, अच्छी कविता है बहुत, इसको पढ़िएगा भी। हम मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप सब अपना अच्छे से ख्याल रखिए, अपना ध्यान रखिए, सेफ रहिए, घर पे रहिए, और बाहर जा रहे हैं तो बिना मास्क के बिल्कुल नहीं जाना है, ठीक है, नहीं तो दो हज़ार रुपये की मुँह दिखाई हो जाएगी। Thank you.